इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके कंप्यूटर या लैपटॉप में Snipping Tool नहीं चल रहा है, नहीं काम कर रहा है, उसमें कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, तो इसे सही कैसे करें यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए। देखिए, Snipping Tool हम ज़्यादातर लोग स्क्रीनशॉट लेने के लिए करते हैं अपने डेस्कटॉप में, ठीक है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर स्टार्ट बटन पे राइट क्लिक करें। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप सेटिंग्स में आ जाएं, ठीक है। आपको सेटिंग्स खोल लेना है। अब आप यहाँ पर देखिए सिस्टम में होंगे इस तरीके से, तो आपको ऐप्स के ऑप्शन पे चले जाना है। यहाँ पर आप इंस्टॉल्ड ऐप्स के ऑप्शन पे चले जाएं और यहाँ आप सर्च करें स्निपिंग, एस स्निपिंग, ठीक है, Snipping Tool. यहाँ आप थ्री डॉट पे क्लिक करें, एडवांस्ड ऑप्शन पे क्लिक करें। सबसे पहला ऐप परमिशन यहाँ पर ऑन होनी चाहिए, इसकी permission. Then background app permission यहाँ पर हमेशा ऑलवेज रखें, ये ज़रूर चेक कर लेना, ठीक है। एंड इसके बाद यहाँ पर आप ऑप्शन देख पाएंगे रीसेट का, वहाँ पर होगा एक ऑप्शन रिपेयर, यानी जो भी बग है उसमें जो भी इशू है वो रिपेयर हो जाएंगे। तो आप रिपेयर पे क्लिक करें एंड कुछ सेकंड्स लेगा और ये रिपेयर कर देगा, ठीक है। यहाँ पर चेक मार्क आ जाएगा। Then आप एक बार रीस्टार्ट करें अपने कंप्यूटर लैपटॉप को और ट्राई करें Snipping Tool वर्क कर रहा है या फिर नहीं। अगर इससे चालू नहीं होता है तो आप यहाँ पर रीसेट के ऑप्शन पे क्लिक कर कर सकते हैं। रीसेट से क्या होगा, जो भी इसकी सेटिंग्स होगी वो डिफ़ॉल्ट में आ जाएगी, बिल्कुल न्यू सेटिंग्स हो जाएगी, ठीक है। तो आप रीसेट पे क्लिक करें और डिलीट हो जाएगा इसमें जो भी आपका डेटा होगा उसके अंदर। तो आप ये ध्यान रखें, यहाँ पर रीसेट पे क्लिक कर दें। तो मैं नहीं कर रहा हूँ, बट आप यहाँ पर बेफिक्र होके कर सकते हैं। इतना सब आपने कर लिया। अब एक बार ज़रूर से यहाँ पर रीस्टार्ट ज़रूर कर लेना और उसके बाद ही अपने Snipping Tool को यहाँ पर ओपन करके देखना, जो भी प्रॉब्लम है वो सही हुई है या फिर नहीं, आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।